वेल्कम बैक मैं हुँ मांजसीर आप सभी देख रहे हैं सी लॉट नियूज तबला वादक पंडित अनीदो चटर जी ने पदम श्री पुर्सकार लेने से किया इनकार उन्होंने कहा मेरे कई साथियों और छात्र छात्राओं को कई साल पहले ही इस पुरुसकार से नमाजा गया है वैसे भी मैं पूरी रिविन्वता के साथ कहता हूं कि मुझे खेद है लेकिन मैं इस पुरुसकार को सोयकार नहीं कर सकता साथ ही साथ उन्होंने बताया कि करियर के इस पड़ाफ पर वे इस पुरुसकार को लेने के लिए तैयार नहीं है हाल ही में BSF ने Now Ambulance Service को उरिसा में पक्षेपर किया जिसके तहट करीबन 30,000 लोगों को फाइदा मिलेगा यह Ambulance उरिसा के पिछडे इलाकों में Medical Service देने में मददगारी साबित होगी इसे के साथ ही साथ इस बोर्ट में Oxygen Support System है और Emergency में काम आने वाली चीज़े भी है साथ ही साथ इसमें Medical Staff भी रहेगा गुजराट से आई एक अनोखी खबर गुजराट के सूरत के एक खमन बेचने वाले को पेटा इंडियादारा लोगों को मांजा या नियोन के तार के उपियोग को रोकने की पहल के लिए एक पुरुसकार से नवाजा गया जी हाँ जिसे कई पक्षियों की जामडी बची है People for the Ethical Treatment of Animals पेटा ने एक विज्यापित में कहा कि चेतन पटे लेफ 14 जन्विरी को बनाई जाने वाले उत नडायान उचसव के बाद एक किलो फैके गई मांजे की बदले एक किलो खमन की पेशकर्ष की थी Mirror Now के क्तासा खबर के अनुसा Google के मुख्य कारेकारी अधिकारी यानि CEO सुन्दर पिचाई के साथ साथ Google मुंबई के पांच अन्य लोगों पर कथित कॉपिराइट अधिनियम के मामले में FIR दर्च कराई गई है फिल्म मिरमाता सुनिल दर्चन ने कॉपिराइट मुद्दे पर अधालत का दर्वाजा खटखटाया था जिस पर मंबई कोट ने पहली सूचना रिपोर्ट यानि FIR का आदेश दिया सुन्दर पिचाई को हाल ही में पद्म भूशन से नवाजा गया है वही सुनिल दर्चन फिल्म मिरमाता है उनका कहना है कि फिल्म के कंटेंट पर इनका कोई अधिकार नहीं है उसके बावजूद भी इसे गूगल और यूटूब के प्लाटफोर्म पर इस्तमाल किया जा रहा है आईए जानते हैं क्या है कोविड अपडेट्स बीते 24 घंटे में 2.86 लाग से अधिक मामले, 583 की मौत और 3 लाग से अधिक लोगों की हुई स्वास्थे में सुधार देश दुनिया के तमाम खबरे जानने के लिए बने रहिए सीलोट न्यूज के साथ